नए साल ने बिहार की नितेश और तिजस्वी सरकार को बड़ा जटका दिया है CMIE की रिपोर्ट आई है जिसके बाद साफ हो गया है कि बिहार में बेरोजगारी दर एक बार फिर से बढ़ गया है और अब ये बढ़ कर 19.1 फीजदी पहुँच चुका है जिसके बाद आसान शब्दों में आपको बता दें कि बिहार में हर पांचवा वेक्ती जो नौकरी ढून रहा है या ढून सकता है वो बेरोजगार है मतलब साफ है कि बिहार में नौकरी के लिए लोग ललाईत हैं और इन लोगों की श्रेणी की अगर हम बात करें तो इन में से हर पांचवावेक्ती विरोजगार है सेंटर फॉर मोनिटरिंग इंजिन एकोनोमी यानि की CMI की ताजा रेपोर्ट के अनुसार बिहार में 19.1 परतिशत विरोजगारी दर है यानि बिहार का पांचवावेक्ती विरोजगार है रिपोर्ट आने के बाद छात्र निताओं ने बिहार की सरकार को जबरतस्त तरीके से घिरा है अगभग 14 परतिशत विरोजगारी दर थी लेकिन अब 19.1 परतिशत हो गई है जो की काफी चिंता का भी से है सरकार को चाहिए कि खाली पड़े सरकारी पदों पे अविलम वैकेंसी निकाले ताकि विरोजगारी दूर हो और इवाओं को नौकरी मिले एम आई की रिपोर्ट ने बिहार सरकार को आईना दिखाने का काम किया है जहां एक तरब सरकार लगतार नौकरिया देने का दम भर रही है वहाँ इस रिपोर्ट में बिहार में विरोजगारी दर बढ़के 19.25 से भी ज़्यादा बताई गई है और इसके लिए कही ने कही ब बिहार सरकार का उदार्शीन दवया जिमवार है, क्योंकि तमाम सीटेट, मिटेट, अबेटी लगातर अपनी नितियों को लेके मांग करें, लेकिन सरकार के उदार्शीन दवया से बिहार में विरुजगारी दरबर के उनने इस परतिसस से में जादा हो देखने के बाद युक्ती पत्र बाटे जा रहे हैं, नितीश कुमार जी ने साफ तोर पड कहा है कि बिहार में 20 लाग रोजगार के अवसर सुजित किये जाएंगे, इस दिशा में काम भी हो रहा है, लेकिन विमिन आकडों के माध्यम से बिहार की छवी को धुमिल करने का एक कुचित प्रय होता रहता है, केंदर की सरकार सत्ता में आई थी, रोजगार के नाम पर, हर वर्ष 2 करोड रोजगार देने का वादा किया था, 8 वर्ष बी चुके हैं, 16 करोड से जाधा रोजगार इनको देना था, लेकिन इस दिशा में कितना काम हुआ है, या देश की जंता भली भाती ज पुलिस में नियुकती नहीं कर रही है, बीपी एससी, बीएससी की परिक्षाएं होती है, आप देखें कि क्वेस्चन पेपर लीक होता है, एपॉइंटमेंट घोटाला है, जिस तरीके से बैक डूर से लोगों को नौक्रिया दिये जा रही है, एक सिंडिकेट बढा कर सरक से जुड़े लोगों को के द्वारा वो अपने आप में एक चिंता का प्रस्ण है बिहार का अपना रेविन्यू कापिटल जनरेशन कापिसिटी क्या है बिहार में उद्द्योगों की क्या इस्थिती है कानून वेवस्था की क्या इस्थिती है ये अराजकता का महौल है ऐसे में रोजगार के आउसर तो सामने आएंगे नहीं CMI के रिपोर्ट के मुताबिक सबसे अधिक बिरुजगारी हर्याना में है जहां 37.1% बिरुजगारी है वहीं राजस्थान में 28.5% बिरुजगारी है तीसरे नमबर पर दिल्ली है जहां 20.8% बिरुजगारी दर है वहीं बिहार की अगर हम बात करें तो यहां 19.1% नमबर की अगर हम बात करें तो 17.1% के आसपास यह आकड़ा था और दिसंबर में यह बढ़कर 19.1% बिरुजगारी है मतलब साथ है कि बिहार में नौकरी को लेकर हाला जो है वो चिंता जनक बने हुए हैं परिशानी महीने दर महीने बढ़ती जा रही है ऐसे में नौकरी क को लेकर सियासत और चुनाव प्रचार तक तो गुए लेकिन देखना होगा कि बिहार में नौकरी को लेकर इस्थिती का बदलती है कब सात्वे चरण की बहाली होती है कब फेपर लेकोना बंध होता है कब विरोजगार युगाओं को बिहार में रहकर ही रोजगार मिलता है विहार की खबरों के लिए आप देखते रहें विहार कर